ये बंगाली भरता अगर आपने ट्राई कर लिया ना तो उसके बाद जो है दाल चावल आपको कभी बोरिंग नहीं लगेगा। और जब भी दाल चावल बोरिंग लगे तो फिर ये भरता हमेशा आपके लिए जो है बैकअप प्लान रहने वाला है। आपको ये बेहद पसंद आएगा। मैं बता रही हूँ, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें जो भुना हुआ टेस्ट आता है ना तो चलिए चलते हैं अपने किचन में और इसे जल्दी से बनाना शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। बनाने के लिए देखिए क्या करना है, आपको पैन में तेल ले लेना है और लाल मिर्च को जो है ना सबसे पहले जो है हम फ्राई कर कर सरसों के तेल में ही बनाएंगे। तो पहले लाल मिर्च को कुरकुरा फ्राई कर कर निकाल लेंगे। इसमें तेल में भून लेना है बेसिकली, बहुत ज़्यादा तेल ऐसा नहीं लिया कि मैं डीप फ्राई कर रही हूँ, तो बस इसको भून कर निकाल लेना है। और उसके बाद जो है ढेर सारा लहसुन लेना है आपको। तो यहाँ पे देखिए ढेर सारा लहसुन की कलियाँ जो है मैंने लिया। अब इन लहसुन को जो है सरसों तेल में इस तरीके से जो है कलर चेंज करने तक इसे भी भुनना है। दोनों साइड से जो है गुलाबी कलर आ जाए, सोंधी सी खुशबू आने लगे, तब तक जो है इसे भी आप भून कर निकाल लें। और उसके बाद जो है आपको ढेर सारा जो है प्याज कट करना है। तो ये देखिए आपने जो है प्याज इस तरीके से मैंने क्या किया, मीडियम चॉप कर लिया। यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के प्याज थे जिनको इस तरीके से रफली चॉप किया है। और इस प्याज का भी जो है ना कलर चेंज होने तक, गुलाबी होने तक पूरा कुक करना है। ध्यान ये देना है कि प्याज को जो है लो टू मीडियम फ्लेम पर कुक करें ताकि प्याज जले ना। तो देखिए बहुत ही लो फ्लेम पर जब आप भूनते हैं तो प्याज का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इस भरते में मैं बता रही हूँ लो फ्लेम पर भुनने में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए इस तरीके से जो है गुलाबी होने तक बेसिकली प्याज का प्रॉपरली कलर चेंज करना है। पर ध्यान ये देना है कि बहुत फास्ट करने के चक्कर में आप इसे मीडियम या हाई फ्लेम पर ना कर लें, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा। और ये देखिए इस तरीके से जब प्याज कुरकुरी हो जाए, कलर चेंज हो जाए, तो बस इसे भी निकाल लेना है। और बेसिकली कुकिंग वाला काम हमारा ख़त्म हो गया। अब क्या करना है, इन तीनों चीज़ों को निकाल लेना है। बेसिकली लहसुन, हरी मिर्च, सॉरी लाल मिर्च, और उसके बाद जो है यहाँ पे फ्रेश धनिया चॉप करके ऐड करना है। उसके बाद एक नींबू को हाफ कट करिए और स्क्वीज़ कर दीजिए। और उसके बाद जो है नमक यहाँ पे डाल दीजिए स्वाद अनुसार, बस और कुछ नहीं करना है। और आपका भरता, इसको वैसे बंगाल में भोरता बोलते हैं, तो आपका भोरता तैयार हो गया। इसे जो है रोसन भोरता के नाम से जाना जाता है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसको गर्म चावल के साथ सर्व किया जाता है। तो बस मिक्स कर लेने के बाद जो है यहाँ पर हम थोड़ा सा जो है गरम सरसों तेल ऊपर से डालेंगे और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और आपका रोसन भोरता बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, मैं बता रही हूँ। चावल के साथ इतनी ज़्यादा ये बेहतरीन लगती है ना ये रेसिपी कि ये मस्ट ट्राई रेसिपी है। अब देखिए आपका भरता तैयार हो गया, तो आप जो है गर्मा गर्म जो है चावल बना लीजिए और साथ में अगर आप दाल लाइक करते हैं तो दाल और चावल निकालिए और सर्व करिए। गर्मा गर्म चावल के साथ ये भरता बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। मैं सजेस्ट करूँगी चावल गर्म ही रहें तभी इंजॉय करें, बहुत ही अच्छा लगेगा। इसको शेयर करिए और रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करिए।